JUS Hindi देख रहे सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ Anuradha Sharma और लेकर हाजिर हूं आपका शो Awam Ki Awaaz। Awam Ki Awaaz में आज हम बात करने आए हैं सेम सेक्स मैरिज की, जिस पर supremecourt में काफ़ी समय से एक लंबी बहस जारी थी और इस पर फैसला आ गया है कि सेम सेक्स मैरिज इंडिया में लीगल नहीं है। बहुत से अधिकार इसमें LGBTQ सोसाइटी जो है, जो कम्युनिटी है, उसे दिए गए हैं, लेकिन इसके बावजूद जो शादी का अधिकार है वो यहाँ पर कानूनन रूप से उनके लिए लागू नहीं होगा, यानी कि लीगल नहीं होगा। तो इस पर जो सीजेआई चंद्रचूड़ हैं, उन्होंने वो यूएस में जाकर भी उन्होंने ये बात कही है कि मैं अपने फैसले पर अड़िग हूँ, यानी कि उन्होंने जब पांच बेंच की जजों की बेंच में जब ये फैसला लिया गया था तो तीन जज इसके खिलाफ थे और दो इसके पक्ष में थे, और उन दोनों में से सीजेआई चंद्रचूड़ एक थे। और उन्होंने यूएस में भी ये बात कही है कि मैं अपने फैसले पर अड़िग हूँ, चाहे भले ही फैसला जो भी आया हो, लेकिन मैं चाहता हूं कि ये कानूनन रूप से इसे कानूनी रूप मिलना चाहिए। तो इस पर जनता की क्या राय है, क्या जनता सोचती है? क्योंकि supremecourt ने तो सरकार पर सारा का सारा ये उलट दिया है फैसला। उन्होंने कहा है कि जो सरकार है वो कानून बना सकती है, लेकिन supremecourt इस पर कानून नहीं बना सकती। तो अब सरकार फैसला करेगी कि क्या वो कोई कानून ऐसा लेकर आती है या नहीं। तो जानते हैं ज-, इस मुद्दे पर जनता क्या सोचती है, क्या जनता को लगता है कि ये कानून बनना चाहिए या फिर नहीं। तो चलिए बढ़ते हैं आवाम की ओर और जानते हैं इस मुद्दे पर उनकी राय। सेम सेक्स मैरिज, क्या इसको कानूनन अधिकार मिलना चाहिए या नहीं? ये बहस बहुत समय से भारत में छिड़ी हुई थी और supremecourt ने एक फैसला सुनाया है जिसमें सेम सेक्स मैरिज लीगल नहीं है। सरकार पर आगे की कार्रवाई जो है वो निर्धारित कर दी गई है। लेकिन जनता की क्या राय है, जनता क्या सोचती है कि क्या ये फैसला जो है ये हक में होना चाहिए या फिर नहीं होना चाहिए? आपको क्या लगता है मैम कि क्या सेम सेक्स मैरिज पे जैसे supremecourt ने कहा कि ये लीगल नहीं है और इस पर कानून बनाने का उनको अधिकार नहीं है, लेकिन आपको क्या लगता है कि क्या ये लीगल होनी चाहिए?
हाँ जी, होनी चाहिए लीगल, क्योंकि उनको भी राइट टू लाइफ है। और राइट टू लाइफ में जैसे हमको हमारा पार्टनर चूज़ करने का, अगर जब लॉ हमें राइट देता है कि हम हमारा पार्टनर चूज़ कर सकते हैं, और एक साइड हम इक्वालिटी की बात करते हैं तो इक्वालिटी हर ह्यूमन बीइंग को मिलनी चाहिए, चाहे वो एलजीबीटी हो, मैन वीमेन कोई भी हो। तो जब मेल और फीमेल को है तो एलजीबीटी को क्यों नहीं होनी चाहिए? उनको भी होनी चाहिए। अगर जिस पार्टनर के साथ वो रहना चाहते हैं, अगर रह भी रहे हैं तो उनको एक लीगल स्टेटस मिलना चाहिए हस्बैंड एंड वाइफ का। ये मैं
तो आपको लगता है कि ये कानून जल्द लागू होना चाहिए, लेकिन, अ, सरकार पर supremecourt ने छोड़ दिया आगे का फैसला। उन्होंने कहा कि सरकार कानून बना सकता है, हम कानून नहीं बना सकते। लेकिन सरकार ने ही इसके अगेंस्ट में याचिका डाली थी कि ऐसा नहीं होना चाहिए। तो आपको लगता है कि सरकार ऐसा कानून लाएगी या लाने में सक्षम होगी अगर याचिका उन्होंने खुद इसके खिलाफ डाली?
वो तो गवर्नमेंट पे डिपेंड करता है, बट जहाँ तक मेरा ओपिनियन है तो गवर्नमेंट को फेवर में बनाना चाहिए लॉज।
हाँ जी, क्योंकि जब वोट मांगने की बारी आती है तो वो एलजीबीटी से भी वोट मांगते हैं, तो उनके जो राइट्स हैं, उनकी जो डिमांड्स हैं, सरकार को उनको भी कंसिडरेशन में लेना चाहिए कि वो क्या चाहते हैं। तो इस हिसाब से मैं चाहती हूँ कि फेवर में लॉज आने चाहिए उनके।
कुछ लोग कहते हैं कि कल्चरल इफ़ेक्ट होता है, जैसे हमारा बहुत ही रिच कल्चर है इंडिया का, लेकिन कहीं ना कहीं कहते हैं कि इसको एक ट्रॉमा के रूप में भी देखा जाता है। बहुत से लोग देखते हैं और कहते हैं कि इससे बाकी लोग भी वैसा ही सीखेंगे या करेंगे। आपकी इस पर क्या राय है? कि आपको लगता है कि समाज की मानसिकता बदलने की ज़रूरत है?
देखो, समाज का जो एक बेसिक नियम ये है कि समाज में बदलाव आते हैं, सोसाइटी नीड चेंज। तो समय के साथ हमने कितनी चीज़ें चेंज की हैं, सती प्रथा को हमने बंद किया, मतलब बहुत सारे चेंजेस हम लेके आए हैं, पॉजिटिव वे में लेके आए हैं। तो ये कल्चर तक हम कब तक स्टिक करके रह सकते हैं? मतलब पॉजिटिव चीज़ें उठाओ कल्चर की, मैं ये नहीं कहती कि कल्चर को मत कंसिडरेशन में लो, बट बाकी लोगों को भी तो आपको उनके राइट्स देने चाहिए ना। तो इस करके हमें डेवलपमेंट तो लानी पड़ेगी, माइंडसेट भी चेंज करना पड़ेगा हमारा, तो फिर इस करके।
एक आखिरी सवाल है आपसे। अ, अभी कहा जा रहा था, कुछ लोग ये कह रहे थे कि जब इतने सारे अधिकार अ, मतलब एल को दे दिए गए हैं कि वो मतलब कोर्ट ने भी कार्रवाई करते हुए कहा था कि वो अब बच्चा अडॉप्ट कर सकते हैं, पार्टनर के रूप में रह सकते हैं, साथ में रहना गलत नहीं है, लेकिन शादी गलत है। तो शादी क्यों चाहिए? अगर इतने सारे अधिकार मिल ही गए हैं तो शादी की क्या ज़रूरत है?
तो फिर जब हम कल्चर की बात करते हैं तो बाकी चीज़ें भी ठीक है, फिर लिव इन रिलेशनशिप भी ठीक है, फिर तब क्यों हम बात करते हैं कि शादी होनी चाहिए? जब एक आदमी और औरत के लिए आपने शादी बना दी है कि हाँ शादी ज़रूरी है, तो फिर उनके लिए क्यों नहीं है ज़रूरी? अगर शादी इतनी ज़रूरी नहीं है तो फिर लिव इन भी सही है इस हिसाब से। तो लिव इन को भी लीगल स्टेटस दे दिया है, बट लोग उसको अच्छी नज़रों से नहीं देखते हैं। तो फिर इसलिए कि लोग उनको एक अच्छे वे में ले, उनके रिलेशनशिप को एक पॉजिटिव वे में ले, तो लीगल स्टेटस देना चाहिए मैरिज को।
तो आपको लगता है कि मिलना चाहिए?
हाँ जी।
आपको क्या लगता है मैम, क्या लीगल स्टेटस?
ये लगता है कि उनको लीगल स्टेटस मिलना चाहिए और वैसे भी सोसाइटी कंसीडर नहीं करती, तो अगर हम उसको लीगली कर देंगे तो फिर सोसाइटी भी उसको देखेगी कि लॉ में ही इसको कंसिडरेशन दे दिया गया तो हमें भी उसको एक पॉजिटिव वे में देखना चाहिए।
लेकिन जैसे मैम ने भी कहा कि लिव इन में हम लोग रहते हैं, मतलब लीगली है, बट फिर भी आज भी सोसाइटी देखती तो वैसे ही है कि अरे कपल्स रह रहे हैं, क्या लगता है?
तो फिर भी एक हम ऐसा माइंडसेट बना लेते हैं ना कि लो है तो अब वो रह सकते हैं, अब जाके हम उसको जाके बोल नहीं सकते। माइंडसेट हमें खुद ही चेंज करना पड़ेगा, चेंज हमको खुद लाना पड़ेगा, तब जाके ही होगा। तो एक लो आ जाएगा तब लोगों की नज़रों में थोड़ा ये होगा कि अगर गवर्नमेंट ने ये लो बना दिया तो इसमें इसकी सम इंपॉर्टेंस उनको मिली है और उनको भी आगे जाके फेवर करेंगे। अभी जो होते हैं वो सामने आके बोल नहीं सकते, तो इस वजह से अगर लो ही आ जाएगा तो फिर वो आगे आके बोल सकते कि हमें हम लॉफुली बिल्कुल सही हैं, हम करेक्ट हैं, और उनको भी ऐसा नहीं लगेगा कि हम कि कुछ गलत कर रहे हैं, उनको भी सपोर्ट मिलेगा।
कुछ गलत या कुछ अलग
हाँ।
लेकिन आपको लगता है कि कानून अ, इंडिया में आ पाएगा जल्द? जिस तरह से कल्चर की बात अभी हमने की, रिच कल्चर है, क्या आपको लगता है कि जल्द ये बदलाव भारत में आएगा? क्योंकि बहुत सारी कंट्रीज में तो आ चुका है।
बहुत सारी कंट्रीज़ में आ, आ चुका है, तो तभी वो डेवलप्ड कंट्रीज़ में ज़्यादातर आया हुआ है, तो इसलिए चेंज आने में थोड़ा टाइम लगेगा, लो आने में भी टाइम लगेगा, बट अगर आ जाएगा तो इट्स बेटर कि जल्दी आए, उनको भी सपोर्ट मिले, वो भी अच्छे से अपना सारी लाइफ सेट करे। क्योंकि अगर मैन वुमेन को राइट मिल रहा है तो वो उनके ऊपर उनकी चॉइस है और वो अपने हिसाब से रहें और लॉफुल में रहें।
क्या लगता है आपको कि सेम सेक्स मैरिज लीगल होनी चाहिए इंडिया में? What do you think?
अब लीगल होना चाहिए नहीं चाहिए ये तो हम नहीं बता सकते क्योंकि हमने इसको ज़्यादा एक्सप्लोर किया नहीं, इसके बारे में उतना नॉलेज भी नहीं है। लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट कह रही कि ये लीगल नहीं होना चाहिए तो उसने कुछ न कुछ तो सोचा ही होगा, किसी बेसिस पे ही बोला होगा। ऐसे नहीं बोला होगा कि नहीं होना चाहिए, अपने मन से तो नहीं बोला, किसी न किसी बेसिस पे ही बोला होगा। और फिर ये अगर लीगल हो भी जाता है तो इस पे के बाद क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा इस पे आवर सोशल जो कल्चर है उस पर और या उन्हीं को मतलब ज़्यादा इफ़ेक्ट उन पे भी पड़ेगा और बाकी सो सोसाइटी पे भी पड़ेगा। तो ये सब देख के ही बता सकते हैं कि मतलब कि होना चाहिए नहीं होना चाहिए। तो मैं अगर अगर सुप्रीम कोर्ट कह रही है कि लीगल नहीं है तो वो कुछ ना कुछ तो देख ही रही होगी कि इसका कोई कैसा इम्पैक्ट पड़ेगा अपने सोशल जो भी सोशल लाइफ है उस पर। तो इसमें कुछ कहा नहीं जा सकता क्योंकि उतना आइडिया है नहीं इसके बारे में।
मतलब थोड़ा सेंसिटिव टॉपिक है।
हाँ, सेंसिटिव टॉपिक है। अ, मतलब जब तक आप रिसर्च नहीं करोगे ना कि अगर लीगल हो जाए तो उसके बाद क्या इम्पैक्ट पड़ेगा और अगर लीगल ना हो तब उन पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, उनको ज़्यादा कोई दिक्कत होगी या ना होगी, तो ये सब करके ही बता सकते हैं।
लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने एक सवाल किया है, उन्होंने ये कहा है कि कानून बनाना हमारा अधिकार नहीं है, हम बना नहीं सकते कानून, क्योंकि पांच जज की टीम थी, उनमें से तीन ने हामी भरी है, तीन ने मना किया और दो ने हामी भरी है, तो उससे ये मना हो गया। लेकिन सरकार, वो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि सरकार इस पर कोई कानून बना सकती है। तो आपको क्या लगता है कि क्या इंडियन गवर्नमेंट, सरकार कोई ऐसा फैसला ले कि ये कानून बने?
अब तो वो डिपेंड करता है कि वो लोग अगर अ, जिनको जो भी है उन वो अगर कानून बनवाना चाह रहे हैं तो वो सरकार को अप्रोच करेंगे, बोलेंगे। फिर सरकार देखिए कि हाँ अगर ये बना दे तो फिर क्या क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, मेनली कि इम्पैक्ट क्या पड़ेगा, ज़्यादा तो डैमेज तो नहीं करेगा किसी सोशल कर सोशल लाइफ को या सोशल कल्चर को। तो वो देख के अपना वो देखिए कि अगर बनाना चाहिए तो ज़रूर बनाएगी, बनाने चाहिए।
पर्सनली आपको लगता है अधिकार होने चाहिए?
नहीं, इसके बारे में मैं नहीं कह सकता क्योंकि मैं मुझे पता ही नहीं ना कि अ, क्या मतलब अगर हो जाए तो क्या इम्पैक्ट पड़ेगा और ना भी हो तो उनको क्या दिक्कत हो रही है, तो ये चीज़ पता नहीं तो मैं कैसे कह सकता हूँ कि हो गया नहीं।
मतलब वैसे अगर कानून बन जाए तो कोई ऐसा सच इशू तो नहीं है?
वही चीज़ ना, मतलब तो सुप्रीम कोर्ट इसीलिए तो नहीं डिसीजन ले रहे हैं ना कि वो कुछ ना कुछ तो देख ही रही होगी ना कि अगर बन जाता है तो क्या क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, जो कि हम नहीं देख रहे हैं, लेकिन वो तो देख ही रही होगी ना।
चलिए, इन्होंने तो बात सुप्रीम कोर्ट पर ही छोड़ दी। आपको क्या लगता है सर कि क्या कानून बनना चाहिए, लीगल होनी चाहिए सेम सेक्स मैरिज, या इस पर थोड़ा जो संशय बाकी है अभी वही रहेगा?
आई हैव मुझे अभी इस टॉपिक के बारे में कोई नॉलेज नहीं है तो मैं इस पर अभी कोई ओपिनियन देना नहीं चाहूँगा।
नहीं देना चाहेंगे आप। तो आप भी सुप्रीम कोर्ट की तरह नहीं छोड़ देंगे जैसे सर ने छोड़ा है कि सुप्रीम कोर्ट डिसाइड करेगा?
मुझे अभी इस टॉपिक के बारे में रिसेंटली कोई नॉलेज है नहीं तो मैं इस टॉपिक पर कुछ बोलना नहीं चाहूँगा।
बट पर्सनल कोई व्यू तो होता है।
पर्सनल
क्या लगता है आपको? हाँ ना, कुछ तो लगता होगा कि डिसीजन कैसा आया है कैसा नहीं आया, आपका क्या मानना है?
सरकार इस पर रिसर्च करे, लोगों के ओपिनियन ले और मतलब लोग अपने व्यूज़ दें और फिर उस हिसाब से मैं भी कुछ पढ़ूँ तो कुछ तो तब ब, ब, अपना व्यू दे सकता हूँ कि सो, सो, सोसाइटी पे कोई फ़र्क पड़ेगा कि नहीं।
मतलब इनका कहना भी ये है कि सरकार लोगों से राय ले, लोगों से जाने कि वो क्या चाहते हैं कि क्या कानून बने या ना बने। लेकिन देखना तो यही होगा कि क्या होगा इस पर, कानून बनेगा या नहीं बनेगा। ये थोड़ा सा सेंसिटिव मुद्दा है इनके लिए लग रहा है, सुप्रीम कोर्ट पर छोड़ दी गई है बात, सरकार पर छोड़ दी गई है, लेकिन और लोगों की क्या राय है वो जानते हैं और लोगों से। जो हमारी आवाम है, जो जनता है, वो इस मुद्दे के बारे में क्या सोचती है, क्या सेम सेक्स मैरिज लीगल होना चाहिए या नहीं? तो चलिए बढ़ते हैं आवाम की ओर और जानते हैं इस मुद्दे पर उनकी राय। सर, सेम सेक्स मैरिज जो अभी सुप्रीम कोर्ट में बहस चल रही थी, फैसला आ गया है कि लीगल नहीं है मैरिज सेम सेक्स में, तो क्या लगता है आपको कि क्या लीगल होनी चाहिए?
Ma'am dissenting 3 two was the opinion ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਸੈਡ that ਕਿ ਤੇ ਕਮੇਟੀ ਬਿਠਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਦ ਟੂ ਜੱਜਸ ਜਿਹੜੇ ਸੀਨੀਅਰ ਮੋਸਟ ਨੇ ਬੇਸਿਕਲੀ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਚੰਦਰਚੂੜ ਤੇ ਕੌਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਜਸਟਿਸ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਹਨਾ। ਨਵਜੋਤ ਅ, ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਨਵਤੇਜ ਸਿੰਘ ਜੌਹਰ ਕੇਸ ਹੈ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇ ਹੈਵ ਦ ਰਾਈਟਸ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਸਰਕਾਰ ਇੰਡੀਆ ਵੀ they part of the society ਹੈ ਨਾ। ਤੇ ਜਿਸ ਤੱਕ ਰਾਈਟਸ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹੂੰਗਾ ਕਿ ਸੁਸਾਇਟੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟੋਟਲੀ ਐਕਸੈਪਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ but if they are part of society ਜੋ ਹੱਕ ਕਿਸੇ ਬੀਇੰਗ ਅ ਮੇਲ ਜਾਂ ਫੀਮੇਲ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਉਹ ਹੱਕ ਮਿਲਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ। The thing is that social fabric ਹੈ ਆਪਣਾ ਇੱਕ, ਜਿੱਥੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਚੀਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਸੁਸਾਇਟੀ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਚੇਂਜ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਪਹਿਲਾਂ ਡਿਵੋਰਸ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਡਿਵੋਰਸ ਆਇਆ, ਸਤੀ ਪ੍ਰਥਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਸਤੀ ਪ੍ਰਥਾ ਹਟੀ। ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਵੀ ਇਵਿਲਸ ਲਈ ਗੱਲ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਟਸ ਨਾਟ ਅ ਈਵਲ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਹੈ। ਇਹ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਲੇਟ ਚੀਜ਼ ਪਤਾ ਚੱਲੀ ਹੈ ਕਿ ਹਾਂ, ਇਹ ਪੀਪਲਸ ਲੋਕ ਵੀ ਸਾਡੇ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਲੋਕ ਜਾਗਰੂਕ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਅੱਗੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਰਾਈਟਸ ਵੀ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ। ਤੇ ਮੈਰਿਜ ਵੀ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਰਾਈਟ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਨਾਟ ਬੀਇੰਗ ਮੈਰਿਜ ਮੈਂ ਕਹੂੰਗਾ ਵੀ ਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਵੀ ਹੋ ਗਈ, ਆਪਣੀ ਸਕਸੈਸ਼ਨ ਹੋ ਗਈ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਵੰਡ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਕੁਛ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਜਵਾਕ ਅਡੋਪਟ ਕਰਨਾ, ਬਹੁਤ ਰਾਈਟਸ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਨਾਟ ਬੀਇੰਗ ਇਕੱਲਾ ਮੈਰਿਜ ਦਾ। ਬਟ ਉਹੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਸੁਸਾਇਟੀ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਣੀ ਜਦੋਂ ਸੁਸਾਇਟੀ ਐਕਸੈਪਟ ਕਰੇਗੀ, ਆਪਾਂ ਉਵੇਂ ਵੋਟ ਪਾਵਾਂਗੇ, ਉਹੀ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਆਏਗੀ ਤੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਲਈ ਬੋਲੇਗੀ। ਇਸ ਟਾਈਮ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ ਵੀ ਇਹੀ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਪਾਲਿਸੀ ਮੇਕਿੰਗ ਹੈ ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਹੈ ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਹੀ ਇਹਦੇ ਡਿਸੀਜਨ ਲਏਗੀ ਬਿਕੋਜ਼ ਕੋਰਟ ਇੰਪੋਜ਼ ਕਰ ਦੇਵੇ ਤੇ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਜਿਹੜੇ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਹੈ ਉਹ ਕਹੇ ਕਿ ਹਜੇ ਲੋਕ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਉਹਨੂੰ। ਵਿਦ ਟਾਈਮ ਚਲੋ ਮੈਂ ਕਹੂੰਗਾ ਵਾਟ ਆਈ ਸੀ ਕਿ ਅੱਜ ਤੋਂ 10 ਸਾਲ ਤੱਕ ਬੇਸਿਕ ਰਾਈਟਸ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਮਿਲਣ ਲੱਗ ਜਾਣ। ਜੇ ਰੈਕੋਗਨਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਅੱਜ ਤੋਂ ਹੁਣ 2014 ਦੇ ਨੇੜੇ ਦੀ ਜਜਮੈਂਟ ਹੈ ਤਾਂ ਲੈਟਸ ਸੀ 10 ਸਾਲ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਨੇ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਐ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ ਕਿ they part of the society. ਆਉਣ ਵਾਲੇ 10 ਸਾਲ 'ਚ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਬੇਸਿਕ ਓਨਲੀ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਦੇ ਵਿਲ ਗੈਟ ਜਿਵੇਂ ਪ੍ਰਮੋਸ਼ਨ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਾਂ ਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਆਪਾਂ ਦੇ ਦਈਏ ਜਾਂ ਕੁਝ ਐਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਉਪਰਾਲਾ ਕਰ ਦਈਏ, ਬਟ ਟੂ ਬੀ ਓਨੈਸਟ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਹੁਣ ਮੈਰਿਜ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹੀ ਹੈ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾਵਾਂਗੇ, ਕਮੇਟੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਣੇਗੀ, ਉਹ ਵੀ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਅਗਲੀ ਸਰਕਾਰ ਕਿਹੜੇ ਹੱਕਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਕਿਹੀ ਜਿਹੀ ਹੋਏਗੀ, ਕੋਲੀਜਨ ਹੋਵੇ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਅਗਲੀ ਸਰਕਾਰ ਆਏਗੀ, ਉਹ ਰਾਈਟਸ ਬਣਾਏਗੀ। ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਨਾਲ ਹੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣਦੀ ਹੈ, ਹੈ ਨਾ ਜੀ। ਜੇ ਲੋਕ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਜਿਹੜੀ ਵੋਇਸ ਚਾਹੇਗੀ ਕਿ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਾਈਟਸ ਮਿਲਣ, ਤਾਂ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਸਰਕਾਰ ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪਾਲਿਸੀ ਲੈ ਕੇ ਆਏਗੀ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਸ ਜੇ ਹੁਣ ਸਰਕਾਰ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਤੋਂ ਅੱਡ ਪਾਲਿਸੀ ਕੱਢਦੀ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਆਪਾਂ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਫਾਰਮ ਲਾਜ਼ ਹੋ ਗਏ, ਕੋਈ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਆਪਾਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ 'ਚ ਵੀ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਜੇ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀ ਤਾਂ ਜਵਾਕ ਹੋ ਗਏ, ਕੋਈ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਅਗੇਂਸਟ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਹੋ ਗਈ, ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ਮੈਂਟ ਹੋ ਗਈ, ਉਹਦੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਹੀ ਲਾਜ਼ ਜਾਂ ਚੇਂਜਸ ਲੈ ਕੇ ਆਏਗੀ। ਹੁਣ ਜੇ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਬਣਾ ਦਈਏ ਤੇ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਰਿਲੀਜੀਅਸ ਹੈਡਸ ਹੋ ਗਏ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਦੂਜੀ ਇੰਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨਸ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਜੇ ਉਹ ਕਹਿਣ ਵੀ ਹਜੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਲਈ ਐਕਸੈਪਟੇਬਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹਜੇ ਓਨੇ ਬੱਚੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਓਨੇ ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਵੈਕੈਂਸੀਜ਼ ਕੱਢ ਦਈਏ ਫਿਲ ਨਾ ਕਰ ਸਕੀਏ ਉਹ, ਚਲੋ ਉਹ ਹੁਣ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਆਸਪੈਕਟ ਆ ਗਿਆ, ਬਟ ਥਿਓਰੈਟੀਕਲ ਆਸਪੈਕਟ ਕਿ ਰਾਈਟਸ ਇਨ ਬੁੱਕਸ ਤਾਂ ਆਉਣ, ਆਪਣਾ ਕਿਵੇਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਤਾਂ ਚਲੋ ਜਿਹਨੂੰ ਮਿਲੂ ਉਹ ਬਾਅਦ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਤੇ ਐਕਸੈਪਟੈਂਸ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। To being a law student, ਇੱਕ ਲਾਅ ਫਰਟਰਨਿਟੀ ਦਾ ਹੋ ਕੇ ਜਿਸ ਤੱਕ ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਵੀ ਜੇ ਉਹ ਸਾਡੀ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦਾ ਪਾਰਟ ਹੈਗੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਾਈਟ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇੱਕ ਜੇ ਆਪਾਂ ਪੇੜ ਵੀ ਵੱਢਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਐਕਟ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਪੇੜ ਤਾਂ ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਫਿਰ ਗੱਲ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਜਿਉਂਦੇ ਜਾਗਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗਲਤੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਲਾਈਨ ਦੇ ਉਸ ਪਾਰ ਨੇ ਜਾਂ ਇਸ ਪਾਰ ਨੇ, ਕਿ ਉਹ ਡਿਫਾਈਨਡ ਦੀ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆਏ ਮੇਲ ਫੀਮੇਲ the, but still ਉਹ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੇ ਉਹੀ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਵੀ ਸੋਸ਼ਲ ਫੈਬਰਿਕ ਦੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਐਕਸੈਪਟੈਂਸ ਆਉਂਦੀ ਰਹੇਗੀ ਸੁਸਾਇਟੀ 'ਚ, ਉਵੇਂ ਉਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਾਈਟਸ ਮਿਲਦੇ ਰਹਿਣਗੇ। ਤੇ ਟੂ ਵੀ
लेकिन एक सवाल है मेरा, सरकार, आप कह रहे हैं कि सरकार पे जैसे सुप्रीम कोर्ट ने छोड़ दिया कि कानून सरकार बना सकती है, लेकिन अभी आपको पता होगा कि याचिका भी सरकार ने ही इसके खिलाफ डाली थी, जो अब की सरकार है। क्या आपको लगता है कि अब की सरकार इस पर ऐसा कोई कानून लाने का सच में सोचेगी जो इसके खुद खिलाफ है?
ਦੇਖੋ ਟਵੰਟੀ ਐਵੇਂ ਤਾਂ ਚਲੋ ਉਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਉਹ ਹਜੇ ਓਪਨਲੀ ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਰੈਕੋਗਨਾਈਜ਼ ਦੇ, ਮਤਲਬ ਦੇਖੋ ਸਪੋਰਟ ਤਾਂ ਕਰਨਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ, because there might be people ਜਿਹੜੇ ਬੀਜੇਪੀ ਨਾਲ ਐਸੋਸੀਏਟਿਡ ਹੋਣ, ਜੋ ਐਲ ਜੀ ਬੀ ਟੀ ਕਿਊ ਹੋਣਗੇ ਬਈ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ। ਇੱਕ ਜੱਜ ਨੇ ਆਪਣੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲਈ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਕੋਲੀਜੀਅਮ 'ਚ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਆਓ, ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਡਿਸੈਂਟਿੰਗ ਓਪੀਨੀਅਨ ਸੀਗੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ ਐਲੀਵੇਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ because he has a gay, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਨੇ ਵੈਲ। ਤੇ ਉਹੀ ਕਹੂੰਗਾ ਕਿ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ, they don't want to accept yet, ਹੁਣੇ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਬਟ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਜੇ ਫਿਰ ਤੋਂ ਮੈਜੋਰਿਟੀ 'ਚ ਆਏ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹੀ ਗੱਲ ਕਹੂੰਗਾ ਜੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਚਾਹਿਆ ਵੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਰਾਈਟਸ ਲਈ ਵੀ ਖੜਨਗੇ। ਜਿਵੇਂ ਆਪਣੇ ਪੀਯੂ 'ਚ ਵੀ ਮੈਂ ਪਿਛਲੇ ਸ਼ਾਇਦ ਸਾਲ ਹੀ ਪ੍ਰਾਈਡ ਮਾਰਚ ਦੇਖੀ ਸੀ, ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਉਰੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਵੀ।
इस बार भी थी, मैं खुद आई थी इस बार परेड जब।
ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਮੈਂ ਉਹੀ ਕਹਿਣਾ ਜੇ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਤਾਂ ਉਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਓਪਨਲੀ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ, ਬਟ ਚਲੋ ਹੱਕ ਦੇਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੀ, ਉਹੀ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਅੱਜ ਦੇ ਟਾਈਮ ਤੇ। ਅੱਜ ਤੋਂ ਦਸ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਕ੍ਰਾਈਮ ਸੀਗਾ ਇੱਕ ਥ੍ਰੀ ਸੈਵਨਟੀ ਸੈਵਨ ਦੇ ਅੰਡਰ, ਉਹਨੂੰ ਡੀਕ੍ਰਿਮੀਨਲਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਜੁਡੀਸ਼ਰੀ ਨੇ। ਹੁਣ ਜੁਡੀਸ਼ਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਅਲਾਊਡ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸਰਕਾਰ, ਚੁਣੀ ਹੋਈ ਸਰਕਾਰ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਰਾਈਟਸ ਦਓਗੇ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਹੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਕਦੇ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਤਾਂ ਹੀ ਕਹੇਗੀ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਉਸ ਬੰਦੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਹੋਵੇ। ਹਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੋਪੂਲੇਸ਼ਨ ਘੱਟ ਹੈ, ਲੋਕ ਘੱਟ ਨੇ ਉਸ ਉਹਦੇ ਐਲ ਜੀ ਬੀ ਟੀ ਕਿਊ ਦੇ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦੇ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਉਹ ਵੀ ਵਧਣਗੇ ਨੰਬਰ 'ਚ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਇੱਕ 144 ਕਰੋੜ ਪੋਪੂਲੇਸ਼ਨ ਹੈ 1% ਨਹੀਂ ਅੱਧਾ ਪਰਸੈਂਟ ਵੀ ਹੋਣ ਜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹ VOTING 'ਚ ਤਾਂ ਉਹ ਕਹਿਣਗੇ ਤੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਰਾਈਟਸ ਆ ਮਿਲਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ।
लेकिन ये सवाल भी कहीं ना कहीं उठता है कि जैसे बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि LGBTQ जो सोसाइटी है या कम्युनिटी है, इसको बहुत सारे राइट्स दिए गए हैं। जैसे अभी कहा कह दिया कि बच्चा आप गोद ले सकते हैं, बैंक अकाउंट साथ में खोल सकते हैं, बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं, मतलब साथ रह सकते हैं एज एन कपल। लेकिन सिर्फ शादी का ही अधिकार नहीं है। तो लोग कह रहे हैं कि क्या ज़रूरत है शादी के अधिकार की, अगर इतना है तो काफ़ी तो है।
ਦੇਖੋ ਕੋਈ ਵੀ ਲਾਅ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਨੈਚੁਰਲ ਜਸਟਿਸ ਦੇ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਲਾਅ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਫਸਟ ਈਅਰ ਚ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਬੀਇੰਗ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਆਰਮੀ 'ਚ ਵੀ ਜਾਓ ਕਿਤੇ ਵੀ ਜਾਓ ਨੈਚੁਰਲ ਜਸਟਿਸ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਜੇ ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਐਂਟੀ ਪਾਰਟੀ ਹੈ ਆਰਮੀ 'ਚ ਵੀ ਜੇ ਉਹਨੇ ਹਥਿਆਰ ਸਿੱਟਤੇ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨਰਸ ਆਫ ਵਾਰ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਨਹੀਂ ਮਾਰਦੇ। ਬੇਸਿਕ ਨੈਚੁਰਲ ਰਾਈਟ ਹੈ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦਾ ਵੀ ਹੈ ਹੈ ਨਾ ਇੱਕ ਫੀਮੇਲ ਦਾ ਵੀ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਵਿਆਹ ਦਾ ਹੱਕ ਦਿੱਤਾ ਵਾ ਉਹਨੂੰ ਦੇਣ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਉਹ ਹੈ? ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੀ ਖੜਦਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਜਾਂਦੇ ਉਹ ਵੀ ਉੱਥੇ ਹੀ ਜਾਂਦਾ। ਚਲੋ ਉਹਦੀ ਉਹ ਹੈ ਵੀ ਸੈਕਸ ਪ੍ਰੈਫਰੈਂਸ ਥੋੜ੍ਹਾ ਆਪਾਂ ਹਜੇ ਆਪਣੇ ਉਰੇ ਸੁਸਾਇਟੀ 'ਚ ਇੰਨੀ ਪ੍ਰੈਵਲੈਂਟ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਸਾਨੂੰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਾਰੇ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸੀਗਾ। ਪਤਾ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਾਰੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਕਰੰਸੀ ਬਾਰੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸੀਗਾ ਹੈ ਨਾ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਉਹ ਵੀ ਆ ਗਈ, ਹੁਣ ਉਹ 'ਤੇ ਟੈਕਸ ਹੋਣ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਸਰਕਾਰ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਅਡੋਪਟ ਕਰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਲਾਅ ਹੈ ਉਹ ਇਵੋਲਵਿੰਗ ਹੈ, ਹਰ ਹਰ ਟਾਈਮ ਬਦਲਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਖੜ੍ਹੇ ਪੈਰ। ਆਰਟੀਕਲ 21 ਇਵੋਲਵਿੰਗ ਹੈ ਕਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਦਾ ਪਾਰਟ ਇਵੋਲਵ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਰਾਈਟਸ ਦਿਓ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਐਂ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਅਸੀਂ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਕ੍ਰਾਈਮ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਜਦ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਪੰਜ ਜੱਜ ਬੈਂਚ ਨੇ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਕ੍ਰਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਉਹ, ਜੇ ਕ੍ਰਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਤਾਂ ਇਟਸ ਅ ਵੈਲਿਡ ਥਿੰਗ ਜੇ ਵੈਲਿਡ ਹੈਗੀ ਹੈ ਤਾਂ ਐਕਸੈਪਟੈਂਸ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਇਟਸ ਨਾਟ ਲਾਅ ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਲਾਅ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਆਉਂਦੇ ਆ ਵੀ ਨੈਚੁਰਲ ਸਭ ਦੇ ਕੁਛ ਰਾਈਟਸ ਨੇ ਬੇਸਿਕ ਰਾਈਟਸ ਜਿਹੜੇ ਲਾਅ ਤੋਂ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਨੇ, ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਦੇ ਤੌਰ ਨਾਤੇ ਤੇ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਪੈਲਸਤੀਨ ਦੇ ਇਸ਼ੂ ਤੇ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਕਰਕੇ, ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਜੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਫਿਰ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਫਿਰ ਬਾਰਬੈਰਿਕ ਹੀ ਬਣ ਗਏ ਜੇ ਐਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਦੇਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਧੱਕਾ ਹੀ ਕਰਨਾ, ਫਿਰ ਧੱਕੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਫਿਰ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਵੀ ਕਾਹਦੀ ਆਟੋਕ੍ਰੇਸੀ ਕਰ ਲਓ ਉਹਨੂੰ, ਫਿਰ ਡਿਕਟੇਟਰਸ਼ਿਪ ਹੀ ਕਰ ਲਓ, ਚਾਈਨਾ ਕਰਦਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਐਕਸੈਪਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਉਹ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਲਿਮਿਟ ਨਹੀਂ ਉਹਦੀ ਵੀ। ਪਰ ਜੇ ਆਪਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸਾਡੀ ਅਸੀਂ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਆ, ਮਦਰ ਆਫ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਇੰਡੀਆ, ਤਾਂ ਮਦਰ ਆਫ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰੀਜ਼ਰਵ ਮਾਂ ਦਾ ਦਰਜਾ ਦੇਣ ਲਈ ਰਾਈਟ ਸਾਰੇ ਜਵਾਕਾਂ ਨੂੰ ਦੇਣੇ ਪੈਣੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਬੀਇੰਗ ਉਹ ਮੇਲ ਹੋਵੇ, ਫੀਮੇਲ ਹੋਵੇ, ਲੈਸਬੀਅਨ, ਗੇ, ਟਰਾਂਸ, ਕੋਈ ਵੀ ਹੋਵੇ, ਦੇਣੇ ਪੈਣਗੇ। ਬਟ ਉਹ ਹੈ ਕਿ ਟਾਈਮ ਲੱਗਦਾ ਇੱਕ ਉਹੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ 144 ਕਰੋੜ 'ਚ ਜੇ ਉਹ ਹੈਗੇ ਤਾਂ ਬਾਕੀ ਵੀ ਹੈਗੇ, ਉਹਨੂੰ ਅਡੋਪਟ ਕਰਨ ਲਈ ਵੀ ਟਾਈਮ ਲੱਗੇਗਾ। ਜੇ ਸਤੀ ਪ੍ਰਥਾ ਨੂੰ 2-300 ਸਾਲ ਲੱਗ ਗਏ ਹਟਾਉਣ 'ਚ, ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਓਨਾ ਟਾਈਮ ਲਓ। ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਆਪਾਂ, 14000 ਦੇ ਅਰਾਊਂਡ ਜਵਾਕ ਪੜ੍ਹਦਾ ਵੀ ਸਾਰੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਆ, 12ਵੀਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਏ ਨੇ ਤੇ ਐਜੂਕੇਟਿਡ ਨੇ ਸਾਰੇ। ਐਕਸੈਪਟੈਂਸ ਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਦਿਮਾਗ ਦੀ ਸ਼ਮਤਾ ਵੀ ਬੰਦਾ ਕਿੰਨੀ ਛੇਤੀ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝਦਾ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ, ਤੇ ਉਹ ਜੇ ਸਮਝ ਜੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਚੇਂਜ ਹੋਣ 'ਚ।
मतलब बदलाव आएगा लेकिन समय लगेगा। आप इस फैसले को कैसे देखते हैं सर कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला कितना लगता है आपको कि सही है?
मैम, जब हम फैसले की बात करते हैं तो जब हम लॉ पढ़ते हैं उसमें एक ना प्रिंसिपल होता है भी नो डाउट लेजिस्लेशन का जो अधिकार है वो लेजिस्लेचर के पास है, हमारे एमएलए हैं, एमपी हैं, लोअर हाउस है, अपर हाउस है, बट उसको इंटरप्रेट करने का जो अधिकार है ना, वो सुप्रीम कोर्ट के पास है। तो मैं कहीं ना कहीं ये देखता हूँ, सुप्रीम कोर्ट अगर ये कह रही है भी लेजिस्लेशन का अधिकार सारा का सारा पार्लियामेंट का, तो मैं इसको ठीक नहीं मानता हूँ। जहाँ कंट्रोवर्सी की बात आती है या जहाँ कन्फ्लिक्ट की बात आती है, जब कन्फ्लिक्ट की बात आएगी तब सुप्रीम कोर्ट को आना पड़ेगा, क्योंकि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट हमारे एपेक्स कोर्ट हैं। जो जस्टिस प्रिवेल करता है हमारी सोसाइटी में, हमारी कंट्री में, वो सिर्फ उनके कारण ही करता है। और अगर हम चाहते हैं भी जस्टिस आगे भी प्रिवेल करता रहे तो उनको आगे आना पड़ेगा। दूसरा, फैसले की जहाँ तक बात आती है, तो अगर हम ये मानते हैं भी हम एक प्रोग्रेसिव सोसाइटी हैं, तो प्रोग्रेसिव सोसाइटी का मतलब सिर्फ ये नहीं होता जो कंजर्वेटिज्म है, जो ओल्ड शैकल्स होते हैं सोसाइटी के, जब हम उनको तोड़ेंगे, जब हम नए शैकल्स को भी तोड़ेंगे और आगे एक नया रास्ता बनाएंगे, तब हम प्रोग्रेसिव सोसाइटी कह सकते हैं। अगर हम ये कहें भी प्रोग्रेसिव सोसाइटी सिर्फ इससे होती है भी एक दो लॉज चेंज कर दो, ये नहीं होता। आपको पहले सबको सुनना पड़ेगा। और डेमोक्रेसी का तो मेरा आ, मेरा मानना ये है डेमोक्रेसी का मतलब ही ये होता है, जो माइनॉरिटी होते हैं, माइनॉरिटी राइट को स्पेशल प्रिविलेज दी जाती है, क्योंकि ऑब्वियसली मेजोरिटी माइनॉरिटी के लिए नहीं बोलेगी, माइनॉरिटी को पहले खुद बोलना पड़ेगा। और माइनॉरिटी अगर कोई अधिकार मांग रही है तो ऑब्वियसली उनको देना चाहिए। मैम।
लेकिन आपको लगता है कानून बनाने से, जैसे कुछ लोगों ने मुझसे कहा कि कानून बनाने से ज़्यादा ज़रूरी है कि सोशली हम बदलाव लाएं, सोशली हम लोग चेंज हों, क्योंकि हम लोग खुद ही एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे, तो लॉ लाने का फ़ायदा क्या है?
मैम, सोशल स्टिग्मा कोई इतनी जल्दी नहीं जाता है, वो लॉन्ग लॉस्ट प्रोसेस भी हम उसको कह सकते हैं। जब हम हिस्ट्री पढ़ते हैं हमें पता लगता है भी सती को भी चाहे राजा राम मोहन रॉय ने बहुत जोर लगाया, उसके बाद ब्रिटिशर्स ने भी जोर लगाया, इसके खिलाफ लेजिस्लेशन बनाए भी ये क्रिमिनल ऑफेंस है, उसके बाद भी एकदम से तो नहीं गई। कास्टिज्म के खिलाफ कब से अनटचेबिलिटी कब से हमारे प्रोहिबिटेड है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ये राइट है, प्रोविजन दिया हुआ है। स्टिल आप ये देखिए यहाँ पे क्या अनटचेबिलिटी खत्म हो गई। आप गांव खेत खलियान में जाएंगे आज भी वही चलता है। तो आ, हम ये नहीं कह सकते भी हम लेजिस्लेशन इसलिए बनाना बंद कर देंगे क्योंकि लोग नहीं चेंज हो रहे। लोगों को चेंज करने का जो तरीका होता है वो लेजिस्लेशन के थ्रू ही होता है। हाँ, इसमें आ, जो सिविल सोसाइटी होती है उसका बहुत बड़ा रोल हो सकता है। सिविल सोसाइटी को यहाँ पे कैंपेन्स चलाने चाहिए, सिविल सोसाइटी को यहाँ पे प्रोग्राम्स रखने चाहिए भी कैसे ये चीज़ बिल्कुल नॉर्मल है, इसको लीगलाइज जितनी जल्दी किए उतना अच्छा है।
लेकिन क्या आपको लगता है कि ये बदलाव जो है ये जल्द आ पाएगा इंडियन जैसी इंडिया जैसी सोसाइटी में, जहाँ का कहते हैं कल्चर बहुत रिच है और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि इससे कल्चर हार्म हो रहा है, तो क्या आपको लगता है कि ये बदलाव यहाँ आ पाएगा जल्द?
जो लोग कल्चर के बारे में बात करते हैं ना, उनसे ये पूछने वाला आ, मैं आपके चैनल से भी पूछना चाहूँगा, क्या उन्होंने खुद इंडिया का कल्चर पढ़ा है? क्या उनको पता है अभी एंशिएंट इंडियन कल्चर में एक फीमेल के पास हक होता था भी वो अपने हस्बैंड, होने वाले हस्बैंड को शादी से पहले जान सकती है?
क्या आज है? आज नहीं है। तो कंजर्वेटिव किसने बनाया? कंजर्वेट कंजर्वेटिव हमने ही बनाया ना। कंजर्वेटिव हमारे पुरानों ने नहीं बनाया, हमारे रिलीजन ने नहीं बनाया, हमारे कल्चर ने नहीं बनाया। कल्चर को कंजर्वेटिव या लिबरल लोग ही बनाते हैं। तो अगर हम आज बनाना उसको लिबरल स्टार्ट करेंगे तो थोड़े टाइम में लिबरल हो जाएगा। थ्री सेवन सेवन जब अबॉलिश हुआ, ख़त्म हुआ, तो सबने खुशियाँ मनाई। तो अगर दो लोग इकट्ठा रहना चाहते हैं तो मुझे नहीं लगता इसमें कोई प्रॉब्लम है।
तो आपको लगता है कि हो जाएगा? वैसे लगता है आपको?
मैम आ, होता कुछ में नहीं करना पड़ता है हमें।
करना पड़ता है, मतलब कोशिश करनी पड़ेगी हमें।
करना पड़ता है, कोशिश करनी पड़ती है। सिविल सोसाइटी के जो भी प्रोग्रेसिव माइंडसेट के लोग होते हैं उन सबको पार्टिसिपेट करना पड़ता है। जब सब पार्ट पार्टिसिपेट करते हैं उसके बाद चेंज आता है। अगर गांधी जी जब साउथ अफ्रीका से इंडिया आए थे तो ऐसा नहीं था भी उन्होंने दो दिन में यहाँ पे फ्रीडम रेवोल्यूशन, या doctor B R Ambedkar Baba Saheb जिन्होंने सिर्फ आ, लोगों को नॉर्मली लगता है उन्होंने सिर्फ दलित के लिए काम किया, वरना दलित के लिए उन्होंने हर मार्जिनलाइज सेक्शन के लिए काम किया है, whether it be L G B T Q, whether it be women, oppressed कोई भी था, वर्कर्स के लिए, माइन वर्कर्स थे, बाकी थे, उनके बहुत काम किया उनके लिए। उन्होंने एक दिन में कुछ नहीं किया मैम, उन्होंने सारी उम्र अपनी डेडिकेट की। तो अगर आप चाहते हैं तो doctor doctor B R Ambedkar भी इसके बारे में कहते हैं, और महात्मा गांधी जी का एक कोट भी है, be the change that you want to see in the world. जो चेंज आप बनना चाहते हैं पहले खुद बनिए, है ना। तो मेरा यही मानना है।
आखिरी सवाल है बस आपसे, जैसे मैंने उनसे कहा था कि जो सरकार खुद इसके लिए इसके खिलाफ याचिका लेकर आई है, क्या आपको लगता है कि वही सरकार कानून बनाएगी इस पर जैसा सुप्रीम कोर्ट ने कहा है?
अनफॉर्चुनेटली uh, जो हमारी मेजोरिटेरियन गवर्नमेंट है वो आइडियोलॉजिकली इंक्लाइंड है किसी एक पक्ष के लिए, तो और जिस पक्ष के लिए वो इंक्लाइंड है ना, वो नहीं चाहता भी हमारा जो कंजर्वेटिव सोसाइटी है, जो हायरार्की है हमारी, जो कास्ट हायरार्की, वर्ण हायरार्की जिसे हम कहते हैं, या किसी भी टाइप की हायरार्की ख़त्म हो, क्योंकि उनके प्रिविलेज ख़त्म हो जाएंगे। ऑब्वियसली जो प्रिविलेज इंसान है, प्रिविलेज लोग हैं, वो नहीं चाहेंगे भी उनके प्रिविलेज ख़त्म हो। तो प्रिविलेज अपने बचाने के लिए वो सोसाइटी का कहीं ना कहीं नाश मार रहे हैं।
तो आपको नहीं लगता ऐसा कुछ होगा?
नहीं, सरकार तो बिल्कुल भी नहीं लाएगी, क्योंकि जो हमने काफ़ी टाइम से देखा है, माइनॉरिटी को टारगेट करना, यूथ को जॉबलेस रखना ताकि उनके वो प्यादे बन के रहें, वो जहाँ भी लड़ाएं आपस में लड़ जाएं। उसके अलावा इंडिया का जो एक बेसिक स्ट्रक्चर होता है, हर सोसाइटी का एक स्ट्रक्चर होता है ना, काफ़ी लोगों ने इसके बारे में बात भी की थी, जो philosophy of idea of India, जो जवाहरलाल नेहरू जिसके बारे में बात करते हैं, या सिर्फ जवाहरलाल नेहरू नहीं, जितने भी हमारे फ्रीडम फाइटर्स थे, चाहे वो बोस थे, सब ने इसके बारे में बात की थी भी हम इंडिया, हमारे जो पूर्वज थे, कितने ही लाखों लोगों ने हमें जान दी जब जाके हमें यहाँ पे आज़ादी मिली, वो किस टाइप का भारत चाहते थे, हमें इसके बारे में तो बात करनी चाहिए। क्या वो इस टाइप का भारत था जो आज है? मैं तो नहीं मानता इस टाइप का था। भारत सपनों का जो भारत था हमारा, उसमें हर एक के लिए जगह थी।
हर एक के विचार के लिए जगह थी। आप ये देखिए, चाहे कितनी भी तकरार थी वल्लभ भाई पटेल जो थे या उनके बीच में या नेहरू के बीच में, जब देश की बात आती थी वो इकट्ठे होते थे। क्या आज ऑपोजिशन के लीडर्स को इतनी इज्जत दी जाती है? मुझे नहीं लगता दी जाती है। उनके खिलाफ इतने प्रोपेगेंडा चलाया जाता है किसी भी ऑपोजिशन के लीडर के बारे में। डेमोक्रेसी में जो एसेंस होता है वो ऑपोजिशन होती है, अगर उसको ही ख़त्म कर देंगे तो डेमोक्रेसी ख़त्म हो गई और फिर अरिस्टोक्रेटिक ऑटोनॉमी कह सकते हैं हम उसे।
Same sex marriage पर आपने सुना कि लोगों की अपनी अपनी अलग अलग राय थी। कुछ लोग चाहते हैं कि ये जो अधिकार है शादी का, ये इन्हें मिलना चाहिए। कुछ लोग कहते हैं कि इस पर उनकी कोई राय नहीं है, यानी कि ज़्यादा कुछ बोल नहीं सकते क्योंकि कुछ लोग इसे सेंसिटिव मुद्दा मानते हैं, वो भी आपने सुना। और कुछ लोगों का अपना अपना रवैया है। अब लेकिन इस पर कानून बनता है या नहीं, ये फैसला अब सिर्फ सरकार को लेना है। सरकार क्या सोचती है, क्या सरकार इन इनके हित में खड़ी होगी या फिर नहीं? क्योंकि अधिकार तो बहुत सारे सुप्रीम कोर्ट ने भी इन्हें दिए हैं, लेकिन एक शादी का अधिकार ही है जिससे ये अभी तक जो है वो कटे हुए हैं, यानी कि वो इन्हें नहीं मिल पाया है। तो सोसाइटी में चेंज लाना क्या संभव हो पाएगा? क्योंकि बहुत हद तक चेंज आ चुका है, बहुत हद तक एक्सेप्टेंस जिसे कहते हैं वो मिल चुकी है, लेकिन शादी का अधिकार क्या मिल पाएगा ये तो आने वाला समय ही बताएगा। लेकिन आज इस मुद्दे पर आपने बहुत से लोगों की अपनी अपनी राय सुनी। आप भी हमें अपनी राय info@JusBroadcasting.com पर मेल भेजकर दे सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। अगली बार एक नए मुद्दे के साथ मैं फिर हाजिर होंगी। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।